बिस्मिल्ला इर्वान रहीम, अस्सलाम अलेकुम इस वीडियो में हम punctuation के paragraph को solve करेंगे जो के CSS 2021 के English Pressy and Composition के paper में पुछा गया है इससे पहले हम Pressy और Translation के paragraph के solutions के उपर भी वीडियो बना चुके हैं, अगर आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं इस वीडियो में हम दो तरह से punctuation के इस question को solve करने की कोशिश करेंगे और हम ये भी देखेंगे कि ये except कहां से लिया गया है originally ये कौन से manuscript से belong करता है इसके इलावा हम online और कौन-कौन सी जगों से punctuation की exercises को practice कर सकते हैं हम one by one punctuation marks को भी देखेंगे कि कहां पर कौन सा punctuation mark क्यों आया है और वहां कौन सा rule apply होता है ये paragraph एक literary essay से belong करता है और ये start हो रहा है that familiarity produces neglect has been long observed अब यहां observed पे बात खत्म हो रही है इसका मतलब ये है कि यहां पे एक terminal mark आएगा terminal mark कौन-कौन से होते है terminal mark punctuation marks में एक period यानि के full stop है एक exclamation mark है और एक question mark है ये तीनों terminal marks है यानि के जहां पे बात खत्म हो रही होती है वहां पे ये punctuation marks इस्तमाल किये जाते हैं हम इन तमाम punctuation marks के अलग-अलग से वीडियो में rules सारे discuss कर चुके हैं अगर आप चाहें तो आप वीडियो देख सकते हैं उसका link आपको पर I button में और नीचे description में मिल जाएगा जो most commonly used terminal mark है वो है full stop तो यहां पे full stop का जो rule apply होगा जो observed के बाद full stop आएगा वो है यहां पे यह kind of declarative sentence है तो इस विज़ा से यहां पे full stop आजाएगा तो बात खतम यहां पर हो गई इस विज़ा से यहां पे अब full stop आजाएगा which is a terminal mark क्योंकि बाद terminate हो गई है और दरमियान में एक sentence के that familiarity produces neglect यहां पर कॉमा आएगा कॉमा separation के ली भी even use होता है compound sentences में sometimes यहां पर separation करनी हो compound sentences में वहां पर भी कॉमा इस्तीमाल होता है जहां पे कोई एक conjunction आना हो और वो ना इस्तामाल हुआ हो तो वहां पर भी कॉमा इस्तीमाल किया जाता है इस sentence में that familiarity produces neglect के बाद कॉमा आएगा यहाँ पर एक sentence खतम हो गया, complete हो गया तो अगला जो लवस होगा, क्योंकि नया sentence शुरू हो रहा है तो T capital होगा, D का T capital होगा The effect of all external objects, however great or splendid, ceases with their novelty बात यह है कि जब हम बोलते हैं, तो हम अपने आवाज के उताजरहाओ से या फिर pauses से अपनी बात दूसरे तक convey करते हैं और यह बताते हैं कि हमारी किस word का क्या मतलब था, कहां पर ज्यादा जोड़ दे के बात करनी थी उसको हम थोड़ा emphasize करके, उंचा करके बोलते हैं तो हम अपनी आवाज से, हम अपने बात करने के तरीखे से, अपनी speech से उस बात को meaningful बना रहे होते हैं लेकिन अगर कोई शख्स कोई चीज रीड करेगा, वही बात अगर लिखी हुई होगी तो हम pauses नहीं दे सकते हैं लिखने में और वो pauses देने के लिए हम मुखतलिफ punctuation marks को इस्तमाल करेंगे यह बताने के लिए reader को कहां बेह बात खतम हो गई है और कहां से अब नई बात शुरू हो रही है या किस बात को हम ज्यादा emphasize करना चारहे हैं इसलिए हम उसको inverted commas में कर देंगे और यह सारा काम हम punctuation के जरीए से करते हैं अब यहाँ पर इस जो next sentence है उसमें है the effect of all external objects के बाद एक कॉमा आएगा और उसके बाद आएगा however great or splendid और इसके बाद भी कॉमा आएगा यहाँ पर कॉमा इस sentence में however से पहले और splendid के बाद यहाँ पर कॉमा enclosure का काम कर रहा है यहाँ पर यह रूल अप्राय हो रहा है कॉमा का कि अगर आप देखें कि यहाँ पर कॉमा ना हो और इसको आप parentheses में कर दें यानि कि ब्राकेट्स में कर दें इस portion को तो इसका क्या मतलब बनेगा और ब्राकेट में यह बात आ जाएगी तो यहाँ पर जो कॉमा का रूल अप्लाय हो रहा है वो यह वला है कॉमा के सारे रूल्स के ऊपर भी अलग से वीडियो आप वो भी देख सकते हैं और पर इसका क्या मेन बन रहा है अगर हम आगे इस संटेंस को देखें तो है The courtier stands without emotion in the royal presence The rustic tramples under his foot the beauties of the spring With little attention to their fragrance And the inhabitants of the coast darts his eye Upon the immense diffusion of waters with the wonder or terror So last sentence है यहां पे बहुत सारी चीज़ें लिस्टेड है Water, wonder और terror इसका यह मत्तब है कि यहां पे तो इनको separate करने के लिए कॉमा आएगा लेकिन यही जो चीज़ें है Courtier stands without emotions और फिर rustic tramples और फिर inhabitants of coast darts यहां पे यह अलग अलग चीज़ें हैं और यह चीज़ें यहां पे separate हो रही हैं एक दूस्टे से इसलिए seizes with their novelty के बाद semi colon आएगा semi colon full stop यह period और कॉमा का combination है It is not a colon जिसमें दो full stops होते हैं It is not a comma जो सिर्फ फिल स्टॉप के होता है मगर यह एक combination है जिसमें यह दोनों चीज़ें है इसका यह मतलब है कि यह वो काम करेगा जो colon और कॉमा के दर्मियान में होगा इसी विज़ेंस को semi colon कहते हैं जो semi colon है यह strictly एक mark of separation है तो seizes with their novelty के बाद semi colon आएगा क्योंकि आगे जितने भी यह clauses हैं यह phrases हैं यह independent phrases हैं जैसे आपके देखें अगर यह इस तरह भी लिखा जाए तो यह अपना बीनिंग कन्वे कर रहा है तो semi colon इस्तमाल होता है to separate an introductory subordinate clause from a main clause तो यहां पर यह वाला rule apply हो रहा है semi colon का इसलिए royal presence के बाद क्योंकि यहां पर बात खतम हो रही है इस विखें से यहां पर एक semi colon आ जाएगा उसके बाद अगली बात अगला sentence जहां खतम हो रहा है their fragrance है क्योंकि यह बात है the rustic tramples under his foot the beauties of the spring with little tension to their fragrance और अगली बात जो है जो है वो जो last है वो यह है the inhabitants of the coast darts his eyes upon the immense diffusion of water यहां पर कौन सा rule apply हो रहा है यहां पर यह rule apply हो रहा है कि अगर किसी sentence में आगे commas इस्तमाल होने हो जैसे कि इस sentence में इस्तमाल होने है water के बाद एक series है इस series को separate करने के लिए क्योंकि यहां पर commas इस्तमाल होने है इसलिए इस sentence को हमने यहाँ पे separate करने के लिए semi colon इस्तमाल किया है तो यहाँ पे यह rule apply हो रहा है using the semi colon जहाँ पे आगे एक sentence के अंदर कॉमा आने है तो separate करने के लिए independent clauses को maybe have used a semi colon और last में कहाँ पे आने है एक यहाँ पे आएगा diffusion of waters यह series आ रही है waters फिर है without of इसके बाद कॉमा आएगा उसके बाद wonder के बाद कॉमा आएगा क्योंके और या end हो तो उससे पहले आता है कॉमा और यहाँ भी एक पुरी series है और उसके बाद terror के बाद आजाएगा फुल स्टॉप और यह पूरा paragraph हो गया है punctuate अगर अब आप इसको पढ़ें तो आपको clearly पता चलेगा के कहां पे pauses हैं कहां पे बात खतम हो रही है कहां से बात नहीं शुरू हो रही है और कहां पे examples हैं या series है यह एक तरीका था इस paragraph को punctuate करने का यह जो original manuscript है वो हम अभी आगे देखेंगे किया है original manuscript वहां से लिया गया है और वहां पे यह है punctuation का तरीका इस paragraph को punctuate करने का दूसरा इसका जो तरीका है वो कई जगों पर यह इस तरीके से भी punctuate हुआ है कि बाकी सारी चीजें उसी तरीके से हैं जैसे हमने पहले वाली example देखी with some differences separation उसी तरह से हो रही है semi-colon के जरीए लेकिन जहां पर हमने सबसे पहले semi-colon use किया था somizes with their novelty के बाद यहां पर colon इस्तमाल किया गया है colon यह introduction के लिए इस्तमाल होता है यह फिर separation के लिए इस्तमाल होता है introduction के लिए कैसे इस्तमाल होता है जैसे आगे कोई list देनी हो या कोई enumeration हो या किसी चीज़ की classification हो तो वहाँ पर ये इस्तमाल होता है as a mark of separation ये इस्तमाल होता है titles को सब्टाइटल से अलग करने के लिए और जैसे hours और minutes को अलग करने के लिए भी इस्तमाल होता है तो वो भी colon होता है और as a mark of introduction ये इस्तमाल होता है अगर कोई formal quotation इंत्रोड्यूस करनी हो या फिर किसी चीज़ की कोई restatement हो या फिर कुछ किसी चीज़ की examples देनी हो clarify करने के लिए तो वहाँ पर भी ये इस्तमाल होता है lists ये enumerations के लिए इस्तमाल होता है और यहाँ पे इस punctuation mark को इस्तमाल किया गया है with one more exception इसमें spring के बाद एक कॉमा लगाया गया है और फिर आगे बागी के वही punctuation mark अब यहाँ पे इस को separate किया गया है semi colon से क्योंकि इसके दर्मियान में कॉमा था इस वज़ा से और आगे वाले sentence के इंदर भी कॉमास है यह दूसरा तरीका है इस paragraph को punctuate करने का दोनों तरीके दुरूस्त है I personally recommend the former version अभी punctuation करने का या कोई भी English का question solve करने का basic मकसद यह होता है कि आपको उन techniques से रूबरू कराया जाए जिनको इस्तमाल करके आप किसी भी तरीके की चीज को solve कर सके किसी भी तरह का question हल कर सके और यहाँ पे भी यही मकसद है कि आपको वो rules पता चलें आपको वो techniques पता चलें जिनसे आप किसी भी तरह का question solve कर सकते हैं अभी हम देखते हैं कि यह paragraph आया कहां से है Samuel Johnson एक बहुत मशूर English critique रहे हैं biographer, editor, lexicographer Oxford के वो graduate है और 1709 में वो पैदा हुए थे एक बहुत ही मशूर नाम है English literature का उनकी बहुत सारी contribution है as a poet, play writer, essay writer moralist और उनके बारे में कहा जाता है कि he is arguably the most distinguished man of letters in the English history तो उनके एकाम को उनकी वफात के 260 years के बाद republish भी किया गया और उनके उपर कई एक reviews भी लिखे गए जो punctuation का version हमने पहले देखा है वो उनके original manuscript जिसका नाम है The Works of Samuel Johnson Volume 4 No. 67 और वहां से लिया गया है और यह उनका essay है on the trades of London और जो later version है जो हमने बाद में punctuation देखी है written by Marvin Madrick और यह Hudson Review में शाया हुआ है 1970 में जो के एक magazine है literature and arts का इसके इलावा यह punctuation mark की exercise आपको online भी मिल जाएगी online का link आपको video के description में मिल जाएगा Hitbulls Eye की website से उस link के उपर जाके आप और भी बहुत सारे punctuation के exercises practice कर सकते हैं और वो आप उसी सूरत में हल कर सकते हैं जब आपको punctuation के rules का पता होगा जब आप mathematics करते हैं तो आपको formulas सिखाये जाते हैं अगर आपको mathematics के या physics के formulas आते हों तो आप वो कहीं पर भी apply करके question को solve कर सकते हैं same goes for punctuation rules अगर आपको उसके basic rules का पता होगा तो आप उसकी exercises को practice कर सकेंगे तो आप उसके rules को सीखिए हमारी punctuation की playlist से और उसके बाद online जाके उस practice कीजिए या फिर कोई भी book जो आपके पास है आप उस book में से भी practice कर सकते हैं punctuation की exercises को practice is the key to success one more thing to mention अगर किसी भी एक किताब से एक दफा एक्जाम में कोई चीज आ गई है it does not necessarily mean के हर बार या अगली बार भी उसी में से सवाल आएगा हम sources को सिर्फ इसलिए discuss करते हैं to broaden your vision के आप कहां कहां से तयारी कर सकते हैं या आपकी कितनी vast reading होनी चाहिए we always recommend our students to read from a variety of sources and variety of genres जैसे ये excerpt part है एक literary essay का इसी तरह अगली दफा कहीं और से भी आ सकता है that means you should be all-rounder आप news भी पढ़ें आप editorials और opinions भी पढ़ें आप fiction भी read करें आप scientific developments के बारे में जो magazines हैं या जो websites हैं उनको भी visit करें और वो चीजें भी पढ़ें ताके आपकी broad vocabulary हो आपको हर तरह की जो language है उसको understand करना आता हो अगर आपको वो language understand करनी आती होगी तो ही आप punctuation कर सकेंगे तो ही आप कोई भी paragraph अगर वो प्रैसी का भी आया है तो उसको समझ सकेंगे अगर comprehension है तो उसको समझ सकेंगे तो अपनी reading के अंदर variety लेकर आए we hope this has been helpful for you thank you for watching